दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, जब से ये कोरोना वायरस की बीमारी आई है, WHO शुरुआत से ही चाइना का पक्ष लेते हुए आया है। दुनिया का कोई भी देश खुलकर चाइना का विरोध नहीं कर पाया है। इवन WHO ने अपने ऑफिशियल स्टेटमेंट में ये चीज़ कई बार क्लियर करी है कि कोरोना वायरस को कोई भी देश चाइनीज़ वायरस के नाम से नहीं बुलाएगा। लेकिन हाल ही में WHO ने एक ऐसी हरकत करी है जिसमें कि भारत सरकार ने स्ट्रिक्टली क्या आदेश दिए हैं, किस चीज़ को लेकर भारत ने यहाँ पर एक स्टेटमेंट जारी किया है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि हाल ही में WHO ने भारत में जो कोरोना की दूसरी लहर आई है, जिसकी वजह से केस अभी बढ़ रहे हैं, उसको लेकर एक रिपोर्ट जारी करी है और उस रिपोर्ट में उसने भारत में कोरोना वायरस के फैलने के पीछे के क्या कारण बताए हैं, उसको इस वीडियो में आपको डिस्कस करूंगा। तो यहाँ पर WHO की रिपोर्ट में बेसिकली इसमें बहुत सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन प्रमुख रूप से WHO ने दो कारण बताए हैं। इसमें WHO बहुत ज़्यादा खुलकर नहीं बोल पाया है, लेकिन सबसे पहला कारण जो इसने बताया है WHO ने, वो ये कि भारत में दूसरी लहर का कारण है राजनीतिक और धार्मिक कार्यक्रम। ठीक है, तो अगर हम लोग यहाँ से एक अपना कंक्लूज़न निकालें तो हाल फिलहाल में अगर कोई धार्मिक कार्यक्रम हुआ है तो वो कुंभ का आयोजन हुआ है। तो पहला कारण हम मान सकते हैं, हालांकि WHO ने कुंभ शब्द का इस्तेमाल नहीं किया है, लेकिन उसने लिखा है कि धार्मिक कार्यक्रम की वजह से इंडिया में कोविड का दूसरा वेव आया है। तो हम मान सकते हैं WHO यहाँ पर इशारा जो कर रहा है वो कुंभ मेले के आयोजन के ऊपर कर रहा है, जिसकी वजह से कोविड फैला है। दूसरा कारण जो WHO ने बताया है वो है राजनैतिक कार्यक्रम। इसमें भी उसने खुलकर नहीं बोला है कि भारत के पांच राज्यों में जो इलेक्शन हुए हैं और साथ ही साथ में भारत के कई राज्यों में जो छोटे-छोटे इलेक्शंस हुए हैं, उससे कोविड का बहुत ज़्यादा स्प्रेड हुआ है। तो हाल ही में आप मान सकते हैं कि जितने भी राजनीतिक कार्यक्रम रैलियां हो रही थी, उन रैलियों से भी कहीं ना कहीं ये कोविड फैला है। इसके अलावा कोरोना वायरस के दो वेरिएंट हैं जो कि बहुत ज़्यादा डेंजरस हैं। उनमें से एक वेरिएंट का नाम है B one point one point seven और दूसरा वेरिएंट है जिसका नाम है B one B point one point six one two. तो इस समय जितने भी कोविड के केसेस आ रहे हैं उसमें से ज़्यादातर जो मौतें हो रही हैं वो इन्हीं दो वेरिएंट की वजह से हो रही हैं। तो इसको भी एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा कारण बताया है इस कोविड की दूसरी लहर के स्प्रेड होने में। तो ये जो वेरिएंट है B one point B point one point six one seven, तो ये चूँकि इंडिया में अभी इसको हाल फिलहाल में इसके केसेस बहुत ज़्यादा देखे हैं। इसके अलावा इसको सबसे पहली बार अगर देखा जाए तो अक्टूबर 2020 में सबसे पहली बार इस वेरिएंट को देखा गया था। और अभी अगर यूके का आप वेरिएंट देखेंगे तो यूके में बहुत ज़्यादा यही वाला variant B point one point six one seven जो है स्प्रेड हो रहा है। इस वजह से यूके ने भी इंडिया से आने वाली फ़्लाइट पर अभी प्रतिबंध भी लगा दिया था।
तो यहाँ पर एक विवाद यह भी चला था, ये जो वेरिएंट है B point one point six one seven, इसको हाल ही में WHO ने इंडियन वेरिएंट के नाम से बुला दिया था। और दूसरी तरफ यहाँ पर WHO कोरोना वायरस को चाइनीज़ वायरस बोलने से रोकता है और इधर खुलकर वो इस वेरिएंट को इंडियन वेरिएंट के नाम से बुला रहा था। तो कई इंटरनेशनल मीडिया में इस वेरिएंट को इंडियन वेरिएंट का नाम दिया जा रहा था, जिसके चलते भारत सरकार ने इसको लेकर बहुत बड़ी आपत्ति जताई है। और डेफिनेटली सही बात है कि आप एक ऐसे वायरस को जिसकी उत्पत्ति चाइना देश में हुई है उसको आप चाइनीज़ वायरस कहने से तो रोक रहे हो, लेकिन अगर कोई वेरिएंट इंडिया में पाया गया है तो उसको इंडियन वेरिएंट के नाम से क्यों बुलाया जा रहा है? इससे भारत की एक छवि खराब होती है। तो हाल ही में इस चीज़ को लेकर जो भारत सरकार ने डॉक्टर हर्षवर्धन ने एक आ, कह सकते हो प्रॉब्लम जताई थी, जिसके चलते हाल ही में WHO ने मना कर दिया है। इस वेरिएंट के आगे जो भारत लगा था शब्द उसको हटा दिया है, यानी कि अब इस वेरिएंट को भारत का वेरिएंट कह कोई भी मीडिया या फिर इंटरनेशनल मीडिया इसका यूज़, इस शब्द का यूज़ नहीं करेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो वेरिएंट है अभी रिसेंट में लगभग 21% जो केसेस हैं वो B point one point six one seven point one और सेवन परसेंट केसेस में ये टू, यानी कि ये जो वेरिएंट है ये बहुत ज़्यादा इस समय एक्टिव है। तो यहाँ पर भारत ने इसका, इसके आगे भारत का नाम लगाना भी मना कर दिया है। इसी प्रकार के और भी ऐसे शानदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। Thank you for watching this awesome video.